NTN कहते हैं नेशनल टैक्स पेयर नंबर या नेशनल टैक्स नंबर भी कह सकते हैं। जब आप फाइलर हो जाते हैं, रजिस्टर सॉरी पहले होते हैं एफबीआर के साथ, तो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिलता है जिसको रेफरेंस नंबर कहते हैं। NTN number नहीं, एफबीआर में इसको रेफरेंस नंबर कह देते हैं, तो रेफरेंस आईडी भी कह देते हैं। अच्छा, एक तो ये है कि ये यहाँ से तख्लीक होता है, आप जब एफबीआर की वेबसाइट पर रजिस्टर होते हैं। बाद का प्रोसेस है कि आप फिर फाइलर होते हैं, फाइल्स रिटर्न जमा करवाते हैं वगैरह वगैरह, ये वो ये एक अलग प्रोसेस है। लेकिन जब आप खुद से ही ऊपर अपने डॉक्यूमेंट्स या अपनी इंफॉर्मेशन पुट कर देते हैं तो आप रजिस्टर हो गए, काम मुकम्मल हो गया। उसके बाद आप फाइलर वगैरह का प्रोसेस करते हैं, खुद करें या किसी और से करवाएं ना करवाएं वो एक अलग बात है। <clears throat> दूसरी बात, <clears throat> ये NTN number जब आप फाइलर हो जाते हैं तो आपका जो डेटा जो भी चेक करेगा आपकी ID card के ज़रिए, ID card लिखकर एफबीआर वेबसाइट पर, तो आपका स्टेटस वहाँ पर एक्टिव शो होगा कि आप सॉरी वहाँ पर आपका जो है ना वो डेटा शो हो जाएगा। आपने फाइल फाइल जमा करवाई है, रिटर्न फाइल जमा करवाई तो एक्टिव स्टेटस शो होगा, नहीं करवाएंगे तो आपका एक्टिव स्टेटस शो नहीं होगा। अच्छा, अब यहाँ तक तो ये बात कंप्लीट हो गई। अब आप कह रहे हैं कि Salary Slip में ये NTN number लिखवाने से क्या फ़ायदा होता है, या लिखवाना चाहिए कि नहीं, या कैसे लिखवाना चाहिए। जब आप एफबीआर पर रजिस्टर होते हैं तो आपको एक ईमेल भी आ जाती है, और वैसे भी आपका वो डेटा जो है, जैसे हम अपने डेटा की एक स्क्रीनशॉट लेते हैं तो वैसे ही वहाँ पर प्रोफाइल इंक्वायरी का एक ऑप्शन होता है, जहाँ पर आप क्लिक करें तो आगे आपका ID card number मांगते हैं, वो लिखें तो आपको एक सरफेस शो हो जाती है आपकी पर्सनल सारी इंफॉर्मेशन। उसमें आपका रेफरेंस नंबर यानी NTN number लिखा था, उसका आप स्क्रीनशॉट ले लें या सेव कर लें उसको, तो वो आप साथ लगाएं Salary Slip के ID card और Salary Slip और वो registration sorry reference number account office में जमा करवाएं तो आपका NTN number लग जाएगा। ये तो प्रोसेस साइड पर हो गया, दूसरा आंसर आपका मिल गया। तीसरा ये है कि Salary Slip पर लगाने का क्या फ़ायदा होता है। देखें, जो आपके जो भी काम होते हैं, एक्स्ट्रा ड्यूटीज़ हैं या आपके कोई चेक्स बनते हैं या आपका कोई बैलेंस रहता है या आपके एरियर्स हैं या आप कोई मार्किंग वगैरह करते हैं या हुकूमत की तरफ से आप कुछ काम करते हैं, मरदमशुमारी है या फिर दूसरी इलेक्शंस हैं वगैरह वगैरह, उनके जब आपको बिल्स वगैरह भेजते हैं आपके अकाउंट में तो वो आ, आपकी Salary Slip के थ्रू ही भेजते हैं। अच्छा, अब अकाउंट ऑफिस वालों का काम होता है कि वो आपका स्टेटस चेक करें जब टैक्स काटना हो रहा काटना होता है उन्होंने, तो बाज़ औक़ात सुस्ती और काहली का मुज़ाहरा करते हुए या जानबूझ के मक्खी पे मक्खी मारते हुए आपका जो डेटा होता है उसी पर ही आपका बनाकर टैक्स ज़्यादा काट के भेज दिया जाता है। लेकिन अच्छे और समझदार अकाउंटेंट या ऑडिटर्स जो होते हैं वो आपका पहले स्टेटस चेक करते हैं कि हाँ जी, फॉर एग्जांपल हमने टैक्स काटना है सौ में से बारह रुपये, तो अगर वो स्टेटस चेक कर लेगा तो छः रुपये काटने पड़ेंगे, लेकिन वो स्टेटस चेक नहीं करता और आपके बारह रुपये काट लेता तो आपका नुकसान देखें कितना ज़्यादा हो गया। यही वजह है कि आप उसको एक गलती का बहाना या फिर लापरवाही का बहाना देने की बजाय आप डायरेक्ट Salary Slip में ही ऐड करवा देते हैं, तो फिर तो वो चाहते ना चाहते खुद ही उसके सामने चीख चीख के बता रही होगी आपकी Salary Slip के ये NTN ये रजिस्टर्ड बंदा है या बंदी है, आप इसके पैसे छः रुपये काटेंगे, आप बारह रुपये या पंद्रह रुपये नहीं काट सकते। फिर उसके पास बहाना उज़र कुछ बाकी नहीं रहेगा। यही फ़ायदा होता है। अदरवाइज अदरवाइज ये उनका टैक्स काटते हुए या बिल भेजते हुए अव्वलीन फरीज़ा है कि वो देखे कि टैक्स पेयर जो है वो रजिस्टर्ड है कि नहीं, एक्टिव फाइलर है कि नहीं, उसके अकॉर्डिंग टैक्स काटे। वो छः रुपये काटना है, बारह रुपये काटना है, बड़ा फ़र्क पड़ता है। दस हज़ार में से आप खुद ही संभाल लें, फिर अगर लाख रुपए का मार्किंग है तो उसमें हिसाब देखें कितने हज़ारों रुपए का नुकसान हो जाता है एक छोटी सी गलती से। तो उसको आप सेफ साइड कैसे कर सकते हैं? आप खुद ही अपनी Salary Slip में NTN number दर्ज करवा के उनको बता दें कि हाँ भाई आप अब गलती नहीं कर सकते, अब गलती की गुंजाइश ही नहीं, और करेगा भी नहीं कोई अक्लमंद बंदा। वैसे तो अमूमन ऐसा होता नहीं कि जो रजिस्टर्ड फाइलर एक्टिव हो उसके अकॉर्डिंगली ही बिल बनता है, ऐसे होता नहीं है, लेकिन हो भी सकता है। आपको पता है इस सिस्टम का, आपको तंग करने के लिए अकाउंट ऑफिस वाले या कोई किसी की लागत बाजी भी होती है, जानबूझ के तंग कर देता है कि इस दफ़ा नहीं अगली दफ़ा, फिर अलग से एक बिल बनवाना। आपको पता है एक छोटा सा बिल जो है वो कितनी खज्जल ख्वारी के बाद वहां जाकर वो स्टेप्स के साथ होता है, तो उसको सेव कर लें पहले से, ये इसका फ़ायदा है जी। ये प्रपोजल्स हैं जो पढ़े लिखी कम्युनिटी एफबीआर को या हुकूमत को देती हैं कि जीपी फंड जो अकाउंट नंबर है वो भी ID card number पर बना दिया जाए और NTN number भी ID card number बना दिया जाए। लेकिन वही बात है, मक्खी पे मक्खी और ब्यूरोक्रेटिक एक सिस्टम है, रेड टेपिज्म जिसको आप कह सकते हैं। इसमें शायद हुकूमत का भी कसूर नहीं कि वो <clears throat> बहुत ज़्यादा <clears throat> process करना पड़ेगा, टाइम टेकिंग, एनर्जी, रिसोर्सेज, ठीक है, और आदमी मुलाजमीन की खपत बहुत ज़्यादा होगी। तो ये दो छोटे से काम करने के लिए भी लाखों मुलाजमीन हैं और पूरे पाकिस्तान में, और देखें फिर उनका ये दोनों चीज़ें अगर उनके कर दिए जाएँ तो आईडी कार्ड्स पर वैसे आसानी हो जाएगी। एक दफ़ा जैसे सीटीआई को ऑनलाइन किया है तो इसको भी कर दिया जाए तो ये बेहतर हो जाए। लेकिन फिर वही बात है, जीपी फंड नंबर लगवाने के लिए भी बहुत ज़्यादा अलग से केसेस केस बनाना पड़ता है, इस तरह से NTN number के लिए अलग से खपत करनी पड़ती है। फेडरल में शायद इस तरह है, फेडरल गवर्नमेंट में जो आपका जीपी फंड है अकाउंट नंबर वो आपका ID card ही होता है, NTN number obviously different होता है, वो दोनों में ही ID card नहीं होता। फेडरल में ID card number GP fund होता है, जीपी फंड अकाउंट नंबर होता है, तो आप मिक्स कर गए।
शायद उस पर भी रेफरेंस नंबर लिखा होता है, रेफरेंस नंबर डी के साथ स्टार्ट करके शायद होता है, पाँच या छः डिजिट का। अदरवाइज़ जो मैंने तरीका बताया वो तो फिर लाजमी है, वहीं से ही असल में प्रोफाइल इंक्वायरी निकलती है। आ, जो मैं बता रहा हूँ वो आप जब एफबीआर की वेबसाइट पर अपना ID card और पासवर्ड डालते हैं, रजिस्ट्रेशन नंबर, वो आपका पासवर्ड ID card होता है, तो उसमें मुख्तलिफ ऑप्शंस होते हैं। तो उसमें प्रोफाइल इंक्वायरी के ऊपर जो क्लिक करते हैं और फिर आगे ऑप्शन मांगता है, आप अपना ID card और नीचे कैप्चा दिया होता है लिखते हैं तो आपकी प्रोफाइल आ जाती है। असल तो वही है ना, असल तो वही चीज़ है। ID card की कॉपी देने और Salary Slip की कॉपी देने में दोनों में फ़र्क होता है। अपने ID card number देने के लिए आप ID card की कॉपी देंगी, ना कि आप Salary Slip दे देंगी। हालांकि Salary Slip पर भी वो लिखा होता है ID card number, लेकिन ऑब्वियसली एक डॉक्यूमेंट डिफरेंट है तो डिफरेंट है। तो फाइल जमा करवाने वाले कागज़ पर भी शायद रेफरेंस नंबर या NTN number लिखा होता है, बट जब हमने देना है तो ID card की तरह हमने अलग से जो रेफरेंस नंबर वाली पिक्चर है वही देनी होती है। तो आप वो जब आप फाइलर हुए, हुए थे तो तब भी उन्होंने आपको सेंड कर दिया था या ईमेल आ गया था आपको कि ये आपका रेफरेंस नंबर है। फाइलर बनाने वाले ने आपको सेंड किया होगा, उसको निकाल लें, सेव कर लें, उसको हमेशा के लिए सेव कर लें, बस वो एक प्रोफाइल बन गई आपकी बात, बा, वो चेंज नहीं होगी अब, वो बस बन गई है प्रोफाइल, वो, वो आपका ID card है फॉर एग्जांपल एफबीआर में।